Hey guys welcome back to my channel. मैं हूं किरण और आज मैं बताने जा रही हूं आप लोगों को मेरे कुछ Ovulation Symptom जो थे वो चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूं। अगर आप पहली बार अभी मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को जो है वो subscribe कर लीजिए, जो पास का बेल का आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि वीडियो आप लोग पूरी पूरी देखते हैं और लाइक कमेंट करना भूल जाते हैं, तो प्लीज़ ऐसा मत कीजिए। पूरा आप लोग अपना सपोर्ट दीजिए ताकि मैं जो है आगे आप लोगों के लिए वीडियो अच्छे से लेके आती रहूं और आपको मैं कुछ कुछ ऐसे सिम्टम जो मुझे देखने को मिलते हैं और मिले थे प्रेगनेंसी से पहले, वो सारी चीज़ें मैं शेयर करूं ताकि जो लोग भी कंसीव करना चाहते हैं वो कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, सारे रिपोर्ट नॉर्मल होने के बावजूद भी, तो वो एक टाइम आता है कंसीव करने का जो कि जिसे हम लोग बोलते हैं ओवुलेट होना, और जो कि ये एक लेडीज़ में होता है ये चीज़। हस्बैंड में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर हस्बैंड के सारे रिपोर्ट नॉर्मल है तो उनके लिए चाहे वो ओवुलेशन वाला दिन हो या फिर नॉर्मल डे हो, उनके लिए सेम वही प्रोसेस है। डिस्चार्ज होने के बाद उनके स्पर्म की क्वालिटी सिर्फ अच्छे होने चाहिए, बट कंसीव करने के लिए जो है एक लेडीज़ को ओवुलेट होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आ, एक मंथ में जो है आपका 28 डेज़ अगर आप रिलेशन रखते हैं अपने पार्टनर के साथ और बाकी वो दो दिन जो ओवुलेट वाला आता है उस दिनों पे अगर उन दिनों पे अगर आपने रिलेशन नहीं रखा तो वो बाकी का 28 डेज जो है आपका कोई मायने नहीं रखता और उन दिनों में जो है आप बिल्कुल भी कंसीव नहीं कर पाएंगी। तो ये सारी चीज़ें जो है ध्यान देने वाली है। और जैसे होता है कि बाकी दिन आप रिलेशन करें या ना करें, बट वो ओवुलेशन वाला डेट जो है वो बहुत ही ज़रूरी है अगर आप कंसीव करना चाहती हैं तो। तो आज मैं उसी से रिलेटेड कुछ सिम्टम बताऊंगी जो कि मुझे पता चला है और मुझे भी नहीं पता था कि सिम्टम कैसे होते हैं, और मैं उन दिनों पे जो है वो अवॉइड कर देती थी। हम ऐसा कोई भी रिलेशन नहीं रखते थे अपने पार्टनर के साथ उन दिनों पे, क्योंकि उस, मुझे कुछ ऐसे सिम्टम ही आते थे कि बिल्कुल भी हम दूर दूर ही रहते थे और मैं कंसीव नहीं कर पा रही थी। तो जब मुझे मैंने उन सारी चीज़ों को ध्यान से देखा और पता किया तो उसके बाद फिर जो है मैं कंसीव कर पाई। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो सबसे पहला सिम्टम जो है मेरे अंदर था मेरे बॉडी में, और मैं बता दूं कि सबके बॉडी में जो है वो हार्मोन जो है सबके बॉडी में अलग-अलग हार्मोन होता है, सबके बॉडी में अलग-अलग चेंजेस देखने को मिल सकते हैं और मिलते भी हैं।
तो मैं यहाँ पे तीन चार सिम्टम बताऊँगी जो कि मैं फेस किया है मैंने और मुझे पता चला है कि वो मेरा ओवुलेशन टाइम है। और उस टाइम हमने रिलेशन किया, संबंध बनाया और मैं प्रेग्नेंट हो गई, जो कि मुझे भी पहले नहीं पता था। तो सबसे पहला सिम्टम जो आता है, पीरियड आपका आता है उसके दसवें दिन जो होता है, दसवें दिन से आपका वाइट डिस्चार्ज होना शुरू हो जाता है, जो कि मुझे होता था। वाइट डिस्चार्ज तो वैसे नॉर्मल डे में भी होता है, बट ये होता है कि नॉर्मल डे में जो होता है वो थोड़ा कम होता है, थोड़ा हल्का पतला सा होता है। और ओवुलेशन के टाइम में जो होता है डिस्चार्ज वो हल्का सा ब्राउन कलर का होता है, थोड़ा सा गाढ़ा टाइप का होता है। आप जैसे ऐसे उंगली पे रख के अगर ऐसे बनाते हैं तो एक तार सा बनता है और ये तार जो बनता है यही इस स्पर्म को आपके एक के पास लेके जाता है और वो फर्टिलाइज होके एक बेबी बनता है। तो ये है, मैंने यहाँ पे पिक दे दे रखा है, आप यहाँ पे देख सकती हैं। और दूसरा सिम्टम जो था मुझे कि मेरे दोनों ओवरी में जो है वो क्रैक पेन सा होता था लोअर पार्ट में जो है आ, मतलब जिसको बोला जाए नाभि के जस्ट नीचे। तो ये क्रैक पेन जो है एकदम से आता है और मुश्किल से ये दो से तीन घंटे तक रहता है, जो कि मेरे साथ रहता था। और उस बीच जो है मुझे कुछ भी करने का मन नहीं होता, एक अचानक सा पेन उठेगा और वो कंटिन्यू रहता है एक दो घंटे के लिए। तो ये सारी चीज़ें जो है मैं उस टाइम पे जब वो पेन होता था तो मैं उस डे को ही मिस कर देती थी कि जब तबीयत ही नहीं ठीक रहेगा तो काहे का कुछ भी। और तीसरा सिम्टम जो है वो है बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाना, जो कि नॉर्मल पीरियड के टाइम पे भी होता है। जैसे पीरियड आपका आने वाला होता है तो पीरियड के एक दो दिन पहले ही आपका जो है बॉडी का टेम्परेचर बाकी नॉर्मल दिनों से जो है उस टाइम थोड़ा सा बढ़ जाता है, अगर आप ध्यान देंगी इस बात को तो। और ये सारी चीज़ें बिल्कुल ध्यान देने वाली ही है, क्योंकि यहाँ बिना किसी kit के मैंने अपना ओवुलेशन जो है वो पहचाना है। मार्केट में बहुत सारे अभी kit अवेलेबल हैं, जैसे प्रेगनेंसी टेस्ट हम लोग करते हैं वैसे ही ओवुलेशन टेस्ट का भी जो है वो kit मिलना शुरू हो गया है। बट मेरे इतना मतलब मेरा बजट नहीं था कि मैं हर महीने दस बीस kit खरीदूं और बर्बाद हो जाए। तो मैंने ऐसे ही मतलब ध्यान देना रख, अपने बॉडी पे ध्यान देना शुरू किया तो ये सारी चीज़ें जो है मुझे पता लगा। और अब मैं बताती हूँ चौथा चीज़। चौथा सिम्टम ये है कि जब आपका ओवुलेशन होने वाला होता है पीरियड के दसवें दिन से बारहवें दिन, मतलब बारहवें दिन से चौदह पंद्रह दिन के बीच में जो होता है, आपका मूड थोड़ा सा चिड़चिड़ा हो जाता है, जो कि मेरा हो जाता था। आ, ऐसा बिल्कुल भी मन नहीं होता था हमें रिलेशन बनाने का, क्योंकि हमेशा गुस्सा गुस्सा था और क्योंकि पेन भी होना शुरू हो जाता है, उसके बाद वाइट डिस्चार्ज हो जाता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होने लगती है, बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो ये ऐसा होने पे थोड़ा सा मूड मूड जो है वो चिड़चिड़ापन रहता है। तो इसके वजह से जो है ए, मैं अवॉइड कर देती थी। तो ये चौथा सिम्टम है, शायद आप लोगों के बॉडी में भी हो सकता है। और पांचवा सिम्टम जो है वो आप देखेंगे ये नॉर्मली मुझे लगता है सारे लेडीज़ में होता है या फिर बहुत कम भी होता होगा कि आ, थोड़े बहुत जो भी सिम्टम है वो आपके पीरियड से मिलते जुलते होते हैं, क्योंकि पीरियड आने के आने से पहले भी आपका वाइट डिस्चार्ज होता है। और तो पीरियड जैसे ही आपके पीरियड के बारहवें दिन आता है तो आपके जो है ब्रेस्ट में हल्का हल्का पेन होना शुरू हो जाता है, जो कि मुझे होता था। अगर खुद से भी हाथ वाथ टच हो जाता है तो वो पेन हल्का हल्का पेन होने लगना, पेन होता था। उसके बाद जो है आपके ब्रेस्ट में हल्का हल्का सा सूजन, मतलब जिसको बोलते हैं भारी भारी सा लगना, तो ये मेरे साथ मुझे भी देखने को मिले हैं। और मुझे हल्का पेन नहीं रहता था, मुझे मतलब हेवी वाला पेन था, हल्का भी टच हो जाए तो लगता था कि काफ़ी तेज़ जो है वो पेन हो रहा है। तो ये पांच सिम्टम जो है मुझे देखने को मिले और ये मुझे तब पता चला जब मैंने अपना फॉलिकल स्टडी करवाया और मुझे मुझे उसके थ्रू पता चला कि मेरा ओवुलेशन जो है वो पीरियड के चौदहवें दिन पे हो रहा है। तो मैं उन दिनों पे जो है जब जैसे मेरे पीरियड के दसवें दिन होते थे, मैं अपने बॉडी पे पूरा कांस्टेंट करके और रखती थी कि इस टाइम मेरे बॉडी में क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं, जिससे मुझे पता चला कि चले कि मेरा ओवुलेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये सारे सिम्टम जो है मुझे देखने को मिलते थे। और मैं आप लोगों को ये बहुत ही सिंपल सा टिप्स बता रही हूँ जिसको भी पता नहीं चल रहा है कि उसका ओवुलेशन कब हो रहा है, क्योंकि सबके ओवुलेशन का टाइम जो है वो अलग अलग रहता है, अलग अलग बॉडी पे डिपेंड करता है। तो किसी का बीस दिन पे होता है, किसी का चौदह दिन पे होता है, किसी का पंद्रह दिन पे होता है, किसी के दसवें दिन भी हो जाता है। सबके मैंने बताया हार्मोन के ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं आपको सिंपल सा एक आइडिया देना चाहती हूँ कि जैसे ही आपके पीरियड के दसवें दिन होते हैं या फिर आठवें दिन होते हैं, आप दसवें दिन छोड़ दो, एक दिन पहले आ जाओ, आपके पीरियड के आठवें दिन से आप जो है अपने पार्टनर के साथ रिलेशन बनाना शुरू कर दो।
और रिलेशन बनाने के बाद जो है आप leg up the wall position करो, ट्राई करो और आठवें दिन से लेके पीरियड के बाईसवें दिन तक आप हर अल्टरनेट डेट पे जो है वो रिलेशन बनाओ। और अल्टरनेट डेट पे हम इसलिए बोलते हैं रिलेशन बनाने के लिए क्योंकि जो है आपके हस्बैंड की स्पर्म की क्वालिटी जो है वो अच्छी रहेगी। अगर आप डेली रिलेशन बनाते हैं और डेली रिलेशन बनाने से स्पर्म की क्वालिटी जो है वो बहुत कमज़ोर हो जाती है। और अगर आपके हस्बैंड जो है आप कंसीव करना चाहते हैं आप दोनों, तो अगर आपके हस्बैंड किसी भी तरीके का जो है वो नशा करते हैं तो प्लीज़ उनको बोलिए कि वो कुछ दिनों के लिए इन सारी चीज़ों को दूर रखें अगर आपको बेबी चाहिए तो, क्योंकि इससे स्पर्म पे बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है, फ़र्क पड़ता है। I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा और हेल्पफुल लगा होगा। तो इन दिनों पे आप लोग ट्राई करो और भगवान ने चाहा तो आप ज़रूर कंसीव कर पाओगे, जैसे मैंने किया, भगवान सबको देगा ऐसे ही। तो बिल्कुल घबराइए मत। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय।